हेलो एभ्रिवान, स्वा अध्यान पर स्वागत है, आज हम नदी और पाहाड के बीच संबाद अध्यान करेंगे मैं नदी हूँ, सब तो मेरे बारे में जानते हैं, मैं कहां से आती हूँ, क्या मेरा अस्तितो है, मेरा क्या मुल्य है तो चलिए, आज मैं आपको अपने बारे में बताती हूँ मैं हूँ पाहाड, लोग मुझे खोद कर रास्ता बनाते है जब मनुस्य का जी चाहता है तो वो एक वी स्पोर्ट करता है और मुझसे मेरे ही सरीर का एक हिसा ले जाता है जो कामता नहीं है उसे फिर मेरे सरीर पर ही डाल देता है अच्छा और नदी को कई अलग अलग नामों से पुकारा जाता है जैसे सरीता, प्रवाहिनी, तटीनी, आदी में मुक्षत हा, सुभाव से चंचल हूँ पर कभी-कभी मध्धम भी हो जाती हूँ, कल-कल करके बह जाती हूँ ये मनुस्य मुझे विकास के नाम पर बली चड़ाते हैं, मेरे प्रवाह को रोग कर बांध बनाते हैं तब तक तो ठीक है, पर जब वो मेरी और उनकी सांसों के लिए जरूरी पेडों को कारते हैं तो बहुत दुख होता है मैं अभागा रोता हूँ तो वो समस्ते हैं कि बाढ़ आई है, मेरे सरीर के किसी हिस्से में धूप से जलन होती है तो वो समस्ते हैं कि वनागनी है मैं मानव हस्तकिसेप के कारण दर्द से करहता हूँ तो उसे भूस करन नाम देकर प्रकृती को कोस्ते हैं हाँ मैं पहाड हूँ और बहुत उदास हूँ, मुझे जिस तरह से प्रकृती से अलग किया जा रहा है तो मैं दर्द से तडप रहा हूँ मेरे आशों के सेलाव से बर्फ पिघल रही है, जो कुछ भी हो रहा है उससे यही लगता है कि मेरे सब अंग तकलिफों से भरे हैं और मैं बेकार होता जा रहा हूँ उपक्सित, उत्पिडित और अपमानित सा महसूस कर रहा हूँ मेरे बाहव कभी तेज़तों, कभी-कभी धीमा होता है, मैं स्थान अनुसार कभी संक्रीतों, कभी चौड़ी हो जाती हूँ मेरे रास्ते में बहुत अर्चने, बहुत रुकवट आती है, कभी पत्थर, कभी कंकर, कभी चटान, पर मैं कभी ठैरती नहीं हूँ अपना रास्ता बनाती चलती जा रही हूँ, जर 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 बहती रहती हूँ, मनुस्य मुझसे अनेकों प्रकारों से जुड़ा हुआ है या यूँ कहों कि मनुस्य के लिए अती उपयोगी हूँ मनुस्य के लिए मेरे क्या क्या उपयोग है चुँकि मेरे भीतर जीव जनतु पाय जाते हैं इसलिए मैं मनुस्य के लिए भोजन का स्त्रोथ हूँ त्योहरों के वक्त मेरे आसपास भीड उमरती है मेले लगते हैं, खूब रोनुक होती है, सभी चेहरों पर मुश्कान होती है, परन्तु बहुत से पल ऐसे भी होते हैं, जो मनभाव वीभोर हो जाता है हम दोनों अंत में मनुश्यों को ये संदेश देना चाहते हैं कि मनुश्यों को नदी पाहार तथा प्रकृती को सरंक्सित तथा सुरक्सित रखने की आवस्यक्ता है, धन्यवाद एससे ही वीडियोस तेखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए वेल आइकन को दबा दीजिए